इस वीडियो में आप कुछ ऐसा सीखने जा रहे हैं जिससे आप दुनिया में बाकी लोगों से आगे बढ़ सकते हैं। हिटलर से लेके बाकी कई राजनेताओं ने इन dark psychology tricks का यूज़ अपने कार्यकाल में करा है। पर उससे पहले एक डिस्क्लेमर, इन सभी टेक्निक्स का यूज़ आप किसी गलत काम के लिए नहीं करेंगे, बल्कि आप इनका यूज़ अपने आप को प्रोटेक्ट करने के लिए करेंगे उन लोगों से जो इस दुनिया में आज भी इन टेक्निक्स का यूज़ कर रहे हैं। dark psychology एक टर्म है psychology में, जिसमें ह्यूमन बिहेवियर को कंट्रोल करने के अलग अलग तरीके बताए गए हैं, जैसे कि परसुएशन, manipulation और बाकी तरह की चीज़ें। तो अब मैं बताने जा रहा हूँ वो पांच dark psychology की technique जिन्हें आप आज से ही यूज़ कर सकते हैं। Technique number one, fear mongering. लोगों में डर फैलाकर, उनके इमोशंस के साथ खेलकर अपना काम उनसे करवाना। जो तुम चाहते हो वो वो तुम्हारे लिए करेंगे, बस उन्हें एक बार डरा दो। जैसा कि हमने हिटलर के दौर में देखा था, उसने मीडिया और Propoganda का इस्तेमाल करके जूस को देश का सबसे बड़ा खतरा बना दिया, जिससे सभी नाजी उसके साथ हो गए और फिर हिटलर ने उनसे जंगें लड़वाई, कई देशों पर कब्जा किया। जैसा वो चाहता था हुआ। क्यों? क्योंकि लोग डर चुके थे। जूस को परसिक्यूट किया गया। क्यों? क्योंकि लोग डर चुके थे। आजकल भी हम फियर मॉन्गरिंग के एग्जाम्पल देख सकते हैं। लोगों में डर फैलाते हैं कि दूसरे धर्म का इंसान तुम्हें मार देगा, तुम खतरे में हो। पर ऐसा कुछ है नहीं, सिर्फ वो अपनी बात तुमसे मनवाना चाहते हैं, सिर्फ वो अपनी पावर बढ़ाना चाहते हैं। तो आगे से कभी भी किसी भी पॉलिटिकल या रिलीजियस लीडर की बातों में ना आए। लव बॉम्बिंग, ये एक ट्रैप है जिसमें लिटरली प्यार में फंसाया जाता है। पहले तुम दूसरे इंसान को बेशुमार प्यार देते हो, मतलब कि उनको कॉम्प्लीमेंट देते हो, गिफ्ट देते हो, बात अच्छे से करते हो, फुल अटेंशन देते हो। पर जैसे ही वो इन सब चीज़ों का एडिक्ट हो जाता है, इन सब चीज़ों का आदी बन जाता है, ट्रैप में फंस जाता है, तुम सब कुछ विड्रॉ कर लेते हो। अटेंशन देना बंद, कॉम्प्लीमेंट देना बंद, और तो और क्रिटिसाइज करने लगते हो, इम्पोर्टेंस देना भी ख़त्म कर देते हो। अब तुम खेल लो उस इंसान के दिमाग के साथ, क्योंकि वो इन सब चीज़ों का एडिक्ट हो चुका है, उन्हें ये सब चीज़ें चाहिए, वो अटेंशन का भूखा हो चुका है, उसे इम्पोर्टेंस चाहिए तुमसे। तो अब वो तुम्हारे पीछे भागेगा, उसे क्रेविंग होएगी इन सब चीज़ों की, जिससे वो तुम्हारा गुलाम बन जाएगा। तो अगर तुम किसी के गुलाम नहीं बनना चाहते तो इन बातों को ध्यान रखना। कोई भी इंसान आते ही तुम्हें बहुत ज़्यादा कॉम्प्लीमेंट दे, इसका मतलब वो कुछ ना कुछ तुमसे चाहता है। अच्छी बातें करे, इसका मतलब वो तुमसे कुछ चाहता है। कभी क्रिटिसाइज ना करे, इसका मतलब तुमसे वो कुछ चाहता है। Real friend criticise. Triangulation, मैथ्स में पढ़ा था, लेकिन psychology में भी ट्रायंगुलेशन होता है। इसमें तुम किसी थर्ड पार्टी का इस्तेमाल करके अपना काम निकलवाते हो। जैसे कि अगर तुम्हें अपनी वाइफ को जेलस या अपनी गर्लफ्रेंड को जेलस फील कराना है तो तुम किसी तीसरी लड़की को कॉम्प्लीमेंट करोगे उनके सामने, जिससे वो जेलस फील करेंगी। इसका इसके साथ साथ एक और तरह का इस्तेमाल है, जिसमें आप इसे पॉजिटिव और नेगेटिव दोनों तरीके से यूज़ कर सकते हैं। दो आदमियों की लड़ाई के बीच आपका सहारा बनना। आप चाहें तो उन दोनों की लड़ाई सुलझवा सकते हैं और चाहें तो अपने आप को सुपीरियर बना सकते हैं दोनों की नज़रों में, उन दोनों के सामने, उन दोनों की बुराई करके। आपको ज़्यादातर पॉजिटिव पे करना है, क्योंकि नेगेटिव बन के psychology का मिसयूज़ बिल्कुल ना करें। Technique number four, the foot in the door technique. इसका इस्तेमाल आप करते हैं जब आपको किसी से एक बहुत ज़्यादा बड़ी मदद चाहिए होती है। इसका इस्तेमाल करने के लिए आपको सबसे पहले एक छोटी मदद मांगनी है, जिसे वो इंसान आसानी से दे सके। फिर आप बड़ी मदद मांग सकते हैं। इसका एग्जाम्पल बड़ा ही सरल है। मानिए कि आपको किसी दोस्त से दस हज़ार रुपये चाहिए। आप डायरेक्ट जाके दस हज़ार रुपये मांगेंगे, वो मना कर देगा। बजाय आप क्या कर सकते हैं, आप जाइए और उससे सौ रुपये मांगे या पाँच सौ रुपये मांगे, वो देगा। अब आपको जल्द से जल्द ये पैसे वापस कर देने हैं। अब यहाँ पे ट्रस्ट बिल्ड हो गया है और अब आप अगर उस इंसान से दस हज़ार रुपये मांगेंगे तो वो बिल्कुल आपको दस हज़ार रुपये देगा। इसी तरीके से आप the foot in the door technique का इस्तेमाल कर सकते हैं और अपने दोस्तों से मदद मांग सकते हैं। Technique number five, the scarcity principle. ये भी फियर मॉन्गरिंग की तरह डर का इस्तेमाल करके लोगों के भावनाओं के साथ खेलता है, जिसमें आप एक डर पैदा करते हो। डर किस चीज़ का? डर लोगों से बिछड़ जाने का, लोगों से पीछे रह जाने का। इन शॉर्ट आप इसे फोमो कह सकते हैं, फियर ऑफ मिसिंग आउट। कोई भी इंसान किसी से पीछे नहीं रहना चाहता, जिसकी वजह से आप उनके इस डर का इस्तेमाल कर सकते हैं। इसमें आपको करना कुछ नहीं, बस दिखाओ कि जो भी चीज़ वो लेने जा रहे हैं बहुत कम बची है, ख़त्म होने पर है। एग्जाम्पल, बहुत सारे ब्रांड्स अपने लिमिटेड प्रोडक्ट निकालते हैं, लिमिटेड एडिशन निकालते हैं, या फिर बहुत सारे ब्रांड्स अपने प्रोडक्ट पे कहते हैं कि बस तीन बचे हैं ले लो, वरना तुम पीछे छूट जाओगे इस दुनिया से। बाकी लोगों ने ले लिया लेकिन तुम नहीं ले पाओगे। इस तरह से आप स्कार्सिटी प्रिंसिपल का इस्तेमाल कर सकते हैं, जिसमें किसी चीज़ की कमी को ही ताकत बनाया जाता है। आई होप कि आपको ये सारे रूल्स समझ में आए होंगे, सारी टेक्निक्स समझ में आई होंगी। अगर आप चाहते हैं कि ऐसी ही टेक्निक्स और dark psychology टिप्स की वीडियो आगे भी आती रहें तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना और वीडियो को लाइक कर देना। शेयर मत करना, क्योंकि मैं नहीं चाहता कि इन टेक्निक्स को हर कोई जाने। काफ़ी पावरफुल technique है, अगर हर कोई ही पावरफुल बन गया तो पावर की वैल्यू ही नहीं रहेगी।